स्टोर कर सकते हैं। सो पैकेजिंग के लिए तो टेन ऑन टेन है meesho को। बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ऐसे आपने कुछ पहना हुआ है। पर्ल्स है, मोती है, ये यूज़ करे गए हैं एंड बहुत सुंदर लुक दे रहे हैं इस एंड पूरे हॉल के अंदर ये मेरे पर्सनल फेवरेट है। Everyone, I am Kajal and welcome and welcome back to my channel KAJAL'S SAGA. I am back with another video. So yes, जो आज की वीडियो है उसमें मैं आपके साथ एक और meesho haul शेयर करने जा रही हूँ एंड meesho haul होने वाला है इयररिंग्स के ऊपर। एंड मैंने काफ़ी सारे इयररिंग्स, यस, सो मैंने काफ़ी सारे इयररिंग्स meesho से ऑर्डर कर लिए हैं एंड सभी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सो यस, बहुत सुंदर सुंदर आए हैं सारे के सारे इयररिंग्स। कोई भी पीस ऐसा नहीं है जो मुझे अच्छा नहीं लगा हो, बहुत ब्यूटीफुल है। ओके, सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना एंड वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। सो, अब बातें करके और टाइम वेस्ट नहीं करते, जल्दी जल्दी मैं आपको सारे के सारे इयररिंग्स दिखाना शुरू करती हूँ। So without any further delay let's get started with today's video. So मैं आपको बता दूँ स्पेसिफिकली ब्लू कलर कॉम्बिनेशन के अंदर uh, ही मैंने इयररिंग्स ऑर्डर किए हैं। सो यस, चेकआउट कर लीजिएगा आप। इसमें सब में और भी कलर्स वैरायटी और भी कलर ऑप्शन आपको यस मिल जाएंगे। ओके, तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं। और जो प्राइसेस रहेंगे आपको मेरी स्क्रीन पर दिख जाएंगे एंड जो लिंक्स रहेंगे प्रोडक्ट्स के आपको मिल जाएंगे मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Do check them out. Okay, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं सबसे पहले इयररिंग सेट की। एंड ये आपको इस तरीके के कंटेनर में मुझे रिसीव हुआ है प्लास्टिक बॉक्स के अंदर, जिसमें हम यस ऑफ कोर्स बाद में भी स्टोर कर सकते हैं। सो पैकेजिंग के लिए तो टेन ऑन टेन है meesho को। ओके, तो इसको मैं ओपन करके दिखा देती हूँ आपको। Okay, so these are the first earrings. के बाद ही लगेंगे कुछ इस टाइप से। इन वाले इयररिंग्स के ऊपर जैसे कि आप देख पा रहे हैं, थोड़ा सा फोकस कम है, यस, यहाँ पर बना हुआ है एक लोटस एंड बहुत ही सुंदर सा यहाँ पर इस पर वर्क किया हुआ है। एंड यहाँ पर दिए गए हैं इसमें आ, ये छोटे छोटे से बीड्स यूज़ कर रहे हैं एंड ये हैंगिंग में ब्लू और सिल्वर का कॉम्बिनेशन है। सो पहनने के बाद बहुत ज़्यादा सुंदर लुक लगता है एंड बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ऐसे आपने कुछ पहना हुआ है एंड बहुत ही सुंदर लगेंगे रॉयल ब्लू ड्रेस के अंदर, बिकॉज ये सिल्वर और रॉयल ब्लू का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है इसके ऊपर। So yes, these are the first earrings. ये जो नेक्स्ट इयररिंग्स हैं वो होने वाले हैं ब्लू, रॉयल ब्लू डार्क में and royal blue white and silver के कॉम्बिनेशन में एंड ये कुछ इस टाइप से लग रहे हैं। This is how the earrings looks like.
सो, पहनने के बाद ये लगेंगे कुछ इस टाइप से as you can see and इनका भी लाइट वेट है काफ़ी ज़्यादा। एंड जो इसमें नीचे नीचे ये झुमका वाला लुक दे रखा है ये काफ़ी ज़्यादा amazing लग रहा है मुझे तो पहनने के बाद। एंड बहुत ही अच्छा लगेगा चाहे आप इसे किसी लहंगा के ऊपर पहनो चाहे किसी कुर्ता सेट के ऊपर पेयर अप करो बहुत सुंदर लगेगा हर एथनिक ड्रेस के ऊपर ये वाला इयरिंग पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। And yes this is the one. So बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट इयरिंग की जो मुझे इस तरीके से रिसीव हुआ है। एंड यस चांद बाली टाइप में है ये वाला एंड बहुत सुंदर पीस है। सो yes इसको भी ओपन कर लेते हैं। So yes these are the earrings royal blue silver and इस पे जो ये राइन स्टोन्स यूज़ करे गए हैं कुंदन वाले बहुत सुंदर लुक देते हैं। एंड नीचे इस पर दी गई है ये वाइट कलर के जो पर्ल्स है मोती है ये यूज़ करे गए हैं एंड बहुत सुंदर लुक दे रहे हैं इस इयरिंग को। सो, पहनने के बाद इसका लुक बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा एंड यस लाइट वेट है। अब अब जिस हिसाब से इसका साइज़ है उस हिसाब से तो ये बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। एंड पहनने के बाद this is how it looks like. So again आप इसको पेयर कर सकते हो किसी भी कुर्ता सेट किसी भी लहंगा या एथनिक ड्रेस के ऊपर ये बहुत अच्छे से जाएगा। एंड पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा ये वाला भी। ये जो नेक्स्ट इयरिंग्स होने वाले वो होने वाले हैं बॉटल ग्रीन कलर के अंदर एंड ये भी मुझे इस तरीके से रिसीव हुए हैं। सो, ये बहुत बड़े वाले इयरिंग्स हैं एंड सबसे बड़े इयरिंग यही हैं पूरे हॉल के अंदर। So yes these are the earrings and golden और बॉटल ग्रीन वाइट के कॉम्बिनेशन में आपको ये मिल जाते हैं। So yes these are the earrings. पहनने के बाद इनका लुक आएगा कुछ इस टाइप से। एंड पूरे हॉल के अंदर ये मेरे पर्सनल फेवरेट है। सो yes ये बहुत ज़्यादा प्रिटी है। लास्ट इयरिंग होने वाले हैं गोल्डन कलर के अंदर and these are the earrings. So ये इस तरीके से है।
इस तरीके से हैंगिंग वाले इयररिंग्स एंड गोल्डन ड्रेस के साथ, मतलब किसी ड्रेस में या आपके किसी एथनिक ड्रेस के अंदर गोल्डन वर्क है तो उसके साथ आप ये पेयर कर सकते हैं। एंड वेस्टर्न ड्रेस के अंदर जैसे गाउन वगैरह के अंदर भी गोल्डन वर्क आपको मिल जाता है। सो ये बेसिकली गाउन के साथ पेयर अप करने के लिए मैंने लिए थे, तो ये कुछ इस टाइप से लगेंगे पहनने के बाद। एंड ये भी मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। लेंथ अप्रोप्रिएट है, लाइट वेट है एंड बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, स्टाइलिश लगते हैं पहनने के बाद। So yes, that's it and that's all for today's earrings haul. I hope मेरा हॉल आपको अच्छा लगा होगा एंड जो भी मेरे इयरिंग्स को लेकर रिकमेंडेशंस थी आपको सभी की सभी अच्छी लगी होंगी। वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो में यहाँ तक आ गए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना and don't forget to subscribe to my YouTube channel. So अब मिलते हैं अगली amazing सी वीडियो में या amazing से हॉल में, कुछ भी हो सकता है। So till then bye and stay happy.